पादां गुष्ठासन किसी एक बिंदु को लगातार देखते जाओ कम से कम 40 या 60 तक गिनती गिनो और फिर धीरे से हाथ और पैर नीचे इस आसन को भी दोनों पैरों से करना है दाहिने पैर पर साई बाबा की तरह बैठो और नमस्कार करो ठीक है अब विश्राम पूरा ध्यान शरीर पर लाब इस आसन से पैरों को ताकत मिलती है एक आगरता बढ़ती है और दृष्टी दोश ठीक होता है शरीर का संतुलन उत्तम होता है